एक बार पंडे जवालान नहरु प्रदानमंती थे, इलाहवाद गए हुई समाजबादी युवजन सभा के लोग जनेश रुमिस, मोहन सिंग, बिजभूशन तिवारी के नेतत में उने कालेज अंडे दिखा दी नहरु जी ने अपनी गारी रुकवाई उतर के आए, बुलिन लड़कों को बोलाओ, और पूछा कि भई क्यों कालेज अंडे दिखा रहे हैं, लड़कों ने कहा कि हमारे युनिवस्टी की फीस बढ़ा दी, और होस्टिल की फीस बढ़ा दी, हम गरीब ललके आसपास के हो, बीसी से कहा कि आपने फीस के पढ़ा दी, कल तक ये आदेश बापस हो जाना चाहिए, आदेश बापस हो, एक बार जनेसुर जी को इलाबाद इंवस्टी के वाईश्ट अंसल ने रस्ट बाहर निकाल दिया, एडिमीशन दुवारा ले नहीं रहे थ, पंडित कमला पत् इस सिक्षा मंत्री थे, पंडित जी के पास लड़के गए, तो उन्होंने बीसी से कहा कि इसे दाखिला दीजे, कि नहीं ये लड़का आंधोलन बहुत करता है, तो पंडित कमला पत्र पाठी ने कहा कि आंधोलन नहीं करेंगे, तो नेता कैसे निकलेंगे इस तीन सौ दिन से जाद एस लड़के लावार अनस्व आश्टी में अंसन कीये हुए हैं कि student union का गषन होना चाहिए, चुना होना चाहिए, तीन सौ दिन सव ज्यादा होगा, बैठे हूए हैं, ko Ouch सुनने बाला नहीं है, अभी दिल्ली आइस दिल्ली में होने जा रहे हैं, student union क चुनाओ लेकिन सेंटर्ल उन्वेस्टी है प्राग राजरी उन्वेस्टी उसमें नहीं करने जा रहे हैं पूराम पूरबांचल इन उसका एक्सप्रेस का उदगातन करने प्रदानमंती जी गए हमारे मुख्वंती उनको रिसीब करने के लिए खड़े हुए थे तो सौब ग गारी आगे चली गए हमारे मुख्वंती पैदल पीछे पीछे चला तो कब तक चलता है चलता रहा कोई केर करता है नहरू जी लड़कों के लिए खड़े हो जाते प्रदानमंती गारी मुख्वंती के लिए नहीं खड़ी वो तो आप किया हुआ गुजरात में उत्तर पद मुख्वंती खड़े रहे तो एक हम चले वहां से थे और पहुंच गए यहां इसलिए आप विचार कीजिए कि डेमोक्राटिक सिस्टम को काईम रखना है कि नहीं रखना है नई सदन में जा रहे हैं इसमें तो बहुत बड़े-बड़े लोग रहें बहुत बड़े मन के ल सम्विधान था क्या हम उस सम्विधान को ठीक तरीके से रख सके उसमें कुछ जोड सके सिर्फ रोजाना घटाने का काम कर रहे हैं अगर हम सत्ता में बैठे हुई लोग देश के हर व्यक्ति को संदेह की दिस्ट से देखेंगे तो काम नहीं चल सकता है कानून बनता है अपरादियों पर लगना चाहिए आर्थिक अपरादियों पर लगना चाहिए लेकिन कहीं ब्याख्या नहीं है जिस पर चाहें जिसको चाहें उस पर पुलिस जाके पगड़ लेगी एडी पहुंझ जाएगी एडी पहुंझ जाएगी क्या ये सम्मिधान की मनसा सम्मिधान निरमाताओं की इस तरह के कानूर बनाने की रही थी कभी? कभी नहीं रही होगी? बहुत इमोक्रेट थे और सारे लोग थे और इस संसद में बैठकर भी इस तरह के कानूर नहीं बने वोटा बना, टाडा बना सा बने लेकिन वापस हुए को नहीं हुए? अटल बहारी बाज कोई बड़े आदमी थी अड़वानी जी थे यहां उस सदन में हिंद जीत, गुपता, सोबनाथ, चटर जी से लेके बहुत बड़े बड़े लोग थे बिपक्ष में, डाक्टर लोहिया रहे और पहले रहे समयधान सवा में तो थे ही सारी इंटिलेक्ट्वल क्रीम देश की, लेकिन उसके बाद भी बहुत बड़े लोग रहे, अच्छे कानून बने, कल कर यहां से आपके कम्मिनिस्ट पार्टी के, हिरेन मुकर जी, यहां भुपेस गुपता, जाने कौन कौन रहे, हर छेतर के लोग डरने लगें, आम लोग जब कानून से डरने लगें, तो यह देश के लिए बहुत खतरनाक चीज होती है,